हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं सीपीसीटी परीक्षा के सर्टिफिकेट के बारे में, जो नया अपडेट यहां पर आया है। स्कूल शिक्षा मंत्री और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री जो हैं हमारे श्री इंदर सिंह परमार, इन्होंने आज जनसंपर्क कार्यालय की वेबसाइट पर यहां पर हमें एक नया अपडेट दिया है कि जो सीपीसीटी परीक्षा थी उसकी जो अवधि चार वर्ष थी, अब उसको बढ़ाकर यहाँ पर सात वर्ष किए जाने की योजना यहाँ पर बनाई जा रही है। इस योजना में सीपीसीटी में पहले क्या था कि जो आप स्कोर कार्ड आपको प्राप्त होता था उसकी अवधि चार साल होती थी, मतलब चार साल यदि आपके उस सर्टिफिकेट को हो जाते हैं तो उसके बाद वह अनवैलिड हो जाता है, लेकिन अब यह वैलिडिटी सात वर्ष के लिए कर दी जाएगी। इसके साथ में यहाँ पर श्री परमार जी के द्वारा यह भी बताया गया है कि अभी तक सीपीसीटी का जो सर्टिफिकेट था हमारा, वह हमारे राज्य तक ही वैलिड था, लेकिन अब इसको कुछ इस प्रकार से क्रिएट किया जाएगा कि वह दूसरे राज्यों की परीक्षाओं में भी मान्य हो। जैसा कि आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं कि परीक्षार्थियों का स्कोर कार्ड दूसरे राज्यों की परीक्षा में भी मान्य होगा। यह मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, यह जनसंपर्क कार्यालय की वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। अभी मैं आपको वीडियो में आप जब आप अंत तक देखेंगे तो बताऊंगा कि किस प्रकार से आप इस जानकारी को जनसंपर्क कार्यालय की वेबसाइट से यहाँ पर इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर दो बातें तो ये हमारी स्पष्ट हो गई हैं कि चार वर्ष की जगह पर अब सात वर्ष किया जाएगा और यह दूसरे राज्यों में भी हमारा वैलिड हो जाएगा। तो यह बहुत ही खुशी की बात है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बतलाना चाहूँगा कि अब आपके मन में क्वेश्चन आता है कि सर क्या हमने जो पहले सीपीसीटी का एग्जाम दिया था, हमारा जो सर्टिफिकेट है, क्या वह भी अब वैलिड हो जाएगा सात वर्ष तक? तो यहाँ पर थोड़ा अभी कंफ्यूजन की स्थिति है, क्योंकि जब ऑथेंटिक यहाँ पर आदेश आ जाएगा या सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जो यहाँ पर आदेश या नोटिफिकेशन पारित की जाएगी, उसके बाद स्पष्ट होगा कि सात वर्ष नए जो एग्जाम होंगे सीपीसीटी उनमें वैलिड होगा, या जो हम पहले भी हमारा जो सर्टिफिकेट था उसको भी सात साल के लिए बढ़ा दिया गया है। तो जहां तक अभी पहले की कंडीशन देखें तो उसमें हमारा जब भी ऐसा कोई भी आदेश आता है तो वह आदेश के बाद जब भी एग्जाम होता है उस डेट में जो एग्जाम होगा उसके लिए वह लागू होता है, ना कि उससे पहले के एग्जाम में। तो यहाँ पर मैं अपने तरफ से अपने विवेक से ये कह सकता हूँ कि जो पहले के हमारे एग्जाम हुए हैं सीपीसीटी के, उनकी जो वैलिडिटी थी वह तो उतनी ही रहेगी जितना उस एग्जाम के समय आदेश था। जो अभी यह आदेश यदि आता है सात वर्ष का, तो इसके बाद जब भी सीपीसीटी का एग्जाम होगा तो उस समय पर आपकी जो सीपीसीटी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी रहेगी वह सात वर्ष हो जाएगी।
अब हम बात करते हैं कि इसको हम जनसंपर्क कार्यालय की साइट से कैसे यहाँ पर इसको देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, जनसंपर्क की वेबसाइट को ओपन करने के लिए हम पहले तो वेब ब्राउज़र का यूज़ करेंगे। तो आप गूगल क्रोम और मोजिला फायरफॉक्स किसी का भी यूज़ कर सकते हैं या अन्य वेब ब्राउज़र का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम यूआरएल बार में सर्च करेंगे एमपी जनसंपर्क, यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। हमें इस पर जनसंपर्क पर करना है क्लिक। जैसे ही हम यहाँ पर एमपी जनसंपर्क पर क्लिक किया है तो यहाँ पर हमें एक नया पेज ओपन होता है। यहाँ पर department of public relations MP, इस पर हम करेंगे क्लिक और यहाँ सर हम इसकी वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें जनसंपर्क विभाग की, जो यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश का जनसंपर्क विभाग है, उसकी वेबसाइट हमें देखने को मिल जाती है। यहाँ पर हमें नवीन समाचार जो कि हमें देखने को मिल रहा है, इसमें हमें यहाँ पर जैसे ही हम आते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है सीपीसीटी परीक्षा सर्टिफिकेट की वैधता अवधि अब होगी सात वर्ष। हम जैसे ही इसको क्लिक करते हैं तो हमारा यह ओपन हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा स्पीड स्लो होने से टाइम लग रहा है। तो आप देख सकते हैं अब हमारा ये पेज ओपन हो गया और यहाँ पर यह हमारा ट्वीट हम कह सकते हैं या कोई भी डिटेल यहाँ पर जानकारी कह सकते हैं जो जनसंपर्क विभाग के यहाँ पर हमें वेबसाइट पर देखने को मिल जाती है। मतलब इस जानकारी की ऑथेंटिक हमें यहाँ पर जानकारी मिल जाती है। मतलब यह कोई भी फर्जी जानकारी नहीं है, ये वैलिड जानकारी है जो कि जनसंपर्क विभाग जो हमारा मध्य प्रदेश का है उस पर प्रसारित की गई है। तो अब हम इसको क्लियर मान के चलेंगे कि ऐसा यहाँ पर ट्वीट या यहाँ पर ऐसी जानकारी हमें देखने को मिल जाती है। तो स्टूडेंट्स, अब मेरा आपसे कहना है कि अब आप रेडी हो जाइए तैयारी करने के लिए सीपीसीटी की। और स्टूडेंट्स, ये मेरे इस यूट्यूब चैनल पर भी आपको सीपीसीटी से संबंधित बहुत सारा कंटेंट अब आपको देने वाला हूं मैं, जो भी एग्जाम के पर्पज से आपके लिए बेटर रहेगा। तो यदि आपने यूट्यूब मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आपको स्टेनो से रिलेटेड या कंप्यूटर से रिलेटेड इस पर बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी यहाँ पर हम अपलोड कर चुके हैं, तो आप इन वीडियोस को भी देख के आगे अपने स्किल में डेवलप कर सकते हैं। धन्यवाद।